आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ ये क्वेशिन में हम लोग को बोल रहे हैं कि हम लोग एक बार मैगनेट लिया जिसका पॉल स्ट्रेंग्ट है स्मॉल एम एन मैगनेटिक मोमेंट है कैपिटल हम और हम लोग उसको ल॑ंजिचोडियनल ये क्वेशिक पाद सकीата और ट्रांसवेर स्ली क्या différemment अभी क्या होगा यह जो हम लोग को बोल ना एक है सब्सक्राइब 250 अज हम लोग का बार मैगनेट पर इसको हम लोग क्या किया पहले सब्सक्राइब करेंगे तब क्या होगा इसको हम लोग यह जो लोग यह जो लोग सब्सक्राइब करेंगे अब लोग सब्सक्राइब करेंगे इसको यह जो मैगनेट है इसको हम लोग ऐसे कड किया एन इक्वल पार्ट किया इधर भी हम लोग क्या किया एन इक्वल पार्ट किया इधर क्या होगा लेंग्ट इस नॉट एफेक्टेड लेंग्ट इस नॉट एफेक्टेड राइट लेंग्ट क्या है एफेक्ट नहीं हरे लेंग is equal to l by n हो गया था इधर m- magnetic pole strength जो है वो n equal parts हम लोग ऐसे cut किया है therefore m divided by n हो जाएगा तो यह दोनों के बाद यह दोनों हम लोग cut करने के बाद क्या होगा यह हम लोग को बोलना है दोनों cut करने के बाद we know pole strength m has become m- is equal to m divided by n and magnetic moment का हम लोग बात करेंगे magnetic moment is the product of magnetic pole strength into pole strength into length of the length of the magnet right it is equal to एक पार्ट का एक पार्ट का magnetic moment एक पार्ट का pole strength कितना है m divided by n है right total m था वो n parts में बढ़ किया इधर जब हम लोग ऐसे किया था तब क्या हो गया m divided by n है pole strength pole strength is equal to m divided by n into length okay short piece का length l कितना होगा l divided by n होगा क्योंकि हम लोग l equal n equal parts किया है साय length को देफोर length of one piece is equal to l divided by n right it is equal to m into l divided by n square right m into l divided by n square it is equal to पहले कितना था m into l is initial magnetic momentum and initial magnetic moment right therefore it is equal to capital m divided by n square तो क्या होगा pole strength of each piece क्या होगा small m divided by n यह अगर हम लोग ऐसे नहीं कट रहे ऐसे हम लोग अगर नहीं कट रहे तो pole strength will remain m is equal to m itself m dash is equal to m itself but हम लोग ऐसे भी कट किया तो pole strength क्या हो जाएगा n equal parts each part को क्या हो जाएगा m divided by n हो जाएगा and magnetic moment m by n square देफोर कॉंसे option हम लोग असा होगा option b small m divided by n and magnetic moment capital m divided by n square is the right choice classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे doubt net आप या whatsapp कीचे अपने doubts 8444 चार्सो पर